ये वीडियो 15 फरवरी की सुबह आठ बजकर सैंतालीस मिनट का है। Monu एक गाड़ी से अपने घर पहुंचा। इसका जिक्र IndiaTV पर Monu Manesar कर रहा था कि वो अपना घर गया था। CCTV फुटेज में तारीख और समय भी साफ दिखाई पड़ रहा है। 15 फरवरी की बात है। अपने गाड़ी से उतरकर वो घर के अंदर जाता हुआ दिखता है। इस वीडियो के आधार पर Monu का परिवार ये दावा कर रहा है कि Monu होटल से निकलकर अपने घर आया था और फिर वो वापस होटल लौट गया था और वहां पर दोपहर बारह बजे, साढ़े बारह बजे तक वो उस होटल में रहा था। ये दावा Monu Manesar और उसका परिवार कर रहा है। इस केस में अब तक तीन CCTV फुटेज सामने आए हैं। हम तीनों एक एक करके आपको दिखाते हैं। ये तीनों CCTV फुटेज क्या कहते हैं। पहला CCTV फुटेज तो मंगलवार की रात का है, उस होटल का है जहां पर Monu Manesar ये दावा कर रहा है कि वो होटल में था। सोहना रोड पर स्थित इस होटल में वो एंट्री कर रहा है, अपने दोस्तों के साथ है। दूसरा वीडियो अगले दिन यानी 15 फरवरी की सुबह आठ बजकर सैंतालीस मिनट का है और इस वीडियो में Monu Manesar अपने घर आता हुआ दिखाई दे रहा है। और तीसरा वीडियो
ffreedom app से सीखकर आपने सुअर का पालन शुरू किया है क्या? तो आप अपने सुअरों को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
फरवरी की, अ, 15 फरवरी की दोपहर का है और दोपहर बारह बजकर पांच मिनट का है। ये वीडियो उस वक्त का है जब Monu Manesar होटल से चेकआउट कर बाहर निकल रहा था। इस पर पूरी डिटेल रिपोर्ट IndiaTV संवाददाता अभय पराशर ने तैयार की है। इस रिपोर्ट में आपको सारे तथ्य और सारी जानकारियां मिलेंगी।
इस वक्त हम आपको एक CCTV फुटेज दिखाना चाह रहे हैं पंद्रह तारीख की रात की। एक CCTV फुटेज यहां पर हम आपको दिखाएंगे। पंद्रह तारीख को ये Monu के घर की CCTV फुटेज है। समय हो रहा है आठ बजकर सैंतालीस मिनट और ये बताया जा रहा है पंद्रह तारीख की रात को Monu किसी होटल में रुके हुए थे और पंद्रह तारीख की सुबह आठ बजकर सैंतालीस मिनट पर ये Monu के घर की फुटेज है। और जो हमें जानकारी मिली है परिवार की तरफ से, उनका कहना है कि होटल जिसमें Monu रुका हुआ था साढ़े छह बजे के आसपास वो सुबह उस होटल से निकलते हैं और वहां से निकलने के बाद यहां पर पटौती से पहले एक जगह पड़ती है जमालपुर, जमालपुर में वो जाते हैं और उसके बाद आठ बज के सैंतालीस रुपए जो गाड़ी आई है, आप देखिए ये Monu की गाड़ी आई है और इस गाड़ी से ड्राइविंग सीट से Monu उतरता हुआ नजर आ रहा है और अपने घर के अंदर जा रहा है। ये Monu की CCTV फुटेज है Monu के घर की आठ बजकर सैंतालीस मिनट की। तो परिवार ये कह रहा है कि ये आरोप जो है सब बेबुनियाद हैं, क्योंकि Monu जो है वो अपने घर के अंदर था।
Monu फरार है, पुलिस उसकी जगह-जगह तलाशी कर रही है, लेकिन इधर घर पर Monu की मां का रो रो कर बुरा हाल है। वो ये कह रही है कि Monu उनका बेटा बेकसूर है। वो क्या कह रही हैं, सुनिए।
ffreedom app से सीखकर आपने सुअर का पालन शुरू किया है क्या? तो आप अपने सुअरों को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
हमारे साथ monu की माताजी मौजूद हैं, मुकेश जी, उनसे बात करते हैं। ये बताइए कि जो आरोप लग रहे हैं monu के ऊपर कि वो भिवाड़ी के अंदर उसने इस हत्याकांड को अंजाम दिया है, आपको क्या जानकारी है या monu ने क्या बताया, कहाँ था monu?
Monu होटल में ही था। फिर होटल में आते छह बजे के आसपास निकला है। फिर वहाँ तान के वो घर पर आया आठ बज के सैंतालीस मिनट पे। मेरा बेटा घर पे ही था। ये झूठा आरोप लग रहा है, मेरे बेटा, मेरे बेटा नहीं था। मैं अपना बेटा ना अच्छी तरह जानू नहीं था।
अच्छा, monu आंटी, monu काम क्या करता है? क्योंकि गौरक्षक क्या क्या काम करता है monu?
गौ रक्षा दल में,
हम्म।
बजरंग दल में, और बाकी मुझे नहीं पता, बस ये इतना ही पता है। बिना बाप का बेटा फंसा दिया बिना मतलब।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।